नमस्कार, मैं मुस्कान कनौजिया और आप देख रहे हैं ACC news today. दुनिया के हर एक देश का अलग अलग मैप होता है और सभी देशों के आधारित मैप में केवल उसी को देश दिखाया जाता है, लेकिन भारत में मैप की बात अलग है। आपने अक्सर भारत के मैप के अंत में श्रीलंका को ज़रूर देखा होगा, जबकि दोनों अलग अलग देश हैं। बावजूद इसके भारत के मैप के साथ हमेशा श्रीलंका जुड़ा होता है। वहीं अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि क्या ऐसे पड़ोसी देश होने की वजह क्या है, लेकिन पाकिस्तान और चीन भी भारत के पड़ोसी देश हैं। इसके बाद भारत के मैप श्रीलंका को ही क्यों दिखाया जाता है, पाकिस्तान और चीन को क्यों नहीं? दरअसल भारत के नक्शे में श्रीलंका को दिखाना भारत के लिए बेहद अनिवार्य है। ऐसा न करना कानूनी अपराध है। समुद्री कानून के तहत श्रीलंका को अपने मैप में दिखाना भारत के लिए अनिवार्य है। इस कानून को बनाने की पहल संयुक्त राष्ट्र ने की थी। वहीं संयुक्त राष्ट्र के कानून law of the sea के मुताबिक अगर किसी देश की सीमा समुद्र से अलग हो तो सीमा ने 200 नॉटिकल माइल यानी 370 किलोमीटर तक का इलाका उस देश का समुद्री इलाका माना जाता है। श्रीलंका के इस सीमा के भीतर आता है। वहीं भारत से श्रीलंका की दूरी मात्र 18 मील है, इसलिए law of the sea के कारण श्रीलंका को भारत के मानचित्र में दिखाया जाता है। दरअसल सन 1956 में संयुक्त राष्ट्र की तरफ से United Nation Convention of the Law of the Sea का आयोजन किया गया था। वहीं इस सम्मेलन में कई देश शामिल हुए थे। इसमें हुई बातचीत का नतीजा 1958 में आया था। इस दौरान सभी देशों के समुद्री सीमाओं को लेकर संधियां और समझौता पर कानून बनाए गए। वहीं सन 1973 से 1982 तक तीसरा सम्मेलन आयोजित किया गया और इसमें समुद्री से जुड़े अंतर्राष्ट्रीय कानूनों को मान्यता दी गई। इन्हीं कानूनों में से एक है law of the sea, जिसके तहत किसी देश के नक्शे में उस देश की बेस लाइन से 200 नेचुरल माइल्स तक की सीमा को दिखाना अनिवार्य होता है।